सरकार ये चादी केवल सरकार बोले और सब चुप रहें इसलिए आपको बहुत जल्दी मास्क लगाना पड़ेगा मैं सेफ़ई से चलाओ और मैंनपरी पहुंचाओं पूरे डिवाइडर पर सांड बाबा दिखाई दे रहे ट्रिपल इंजन इन्हें कितने भी इंजन लगा दो इनके टबबे खाली है धरती पुत्र मुलायम सिंग के निधन के बाद सबाध्यक्ष अकलेश्यादव पार्टी के जिम्यदारियों को बखु भी दिभा रहे हैं दरातल वर उतरकर लोगों से मुलाकात कर रहे हैं पत्रकारों से पूछे गए सवालों का बखु भी जवाब दे रहे हैं और तो और देताजी के पद कदमों पर चलते हुए धलने की कोशिश कर रहे हैं दरसल अकलेश व्यादव में इनपूरी में आयोजीत एक निजी कारेकर्मों में पहुचे थे जहां उन्होंने बीजेपी और प्रदेश सरकार पर तीका हमला बोला सपा मुख्या ने कहा कि सरकार के कुश मंतरी विदेश में इन्वेस्टमेंट को लाने के लिए गए थे लेकिन कोई भी यहां आना नहीं चाहता है इधर भारती जंता पार्टी ने गुरूप ऑफ मिनिस्टर्स और गुरूप ऑफ अधिकारियों को बना करके इन्होंने दुनिया के अलगल हिस्सों में भेजा है कोई किसी हिस्से में गया, कोई अमेरिका में गया, कोई यूरोप में गया, कोई इंग्लेंड गया, कोई उस्टेलिया गया और अब सुनने में आ रहा है इन सब के लौट आने के बाद मुख्यमंती जी खुद तयार हो गए है कि वो भी इंवेस्टमेंट लेने जा रहे है इसका मतलब यह हुआ है कि दिल्ली और यूपी की सरकार नाकाम रहे है इंवेस्टमेंट लाने के लिए तभी इन्हें बारवार जाना पड़ रहा है अगर इंवेस्टमेंट पहली बार आया होता तो द्योगपती अपने आप इंवेस्ट कर रहे होते जब पहली बार नहीं आया डिफेंस एक्सपो में नहीं आया तब इन्होंने मजबूरी में अपने मंत्रियों का ग्रुप बना कर गे दुनिया में भेजा मुझे लगता है वो केबल इन्वाइट करने गए है इन्वेस्टमेंट लेने नहीं गए और इन्वेस्टमेंट के साथ अखलेश यादव शहर में दो निजी कारेकर्मों में शामिल होने आये थे इस दोरान पत्रकारों से वार्टा करते हुए अखलेश यादव ने कहा कि सरकार ने अभी तक डियेपी का कोई इंतजाम नहीं किया कितने खाथ के खरीद हुई कोई पता नहीं किसान के लिए कोई सहूलियत नहीं की गई सरकार किसान को बरबाद करने की तयारी कर रही है किसान के लिए अभी तक क्या सहुलियत दी है धान कितना खरीदा गया है बीएपी का इंजाम कर पा रहे हो के नहीं कर पा रहे हो महंगी बिजली दे रहे हो आपकी तैयारिया कि किसान बरवाद हो जाए बीजेपी पर तीखा हमला करते हुए एक लेश आदब ने कहा कि बीजेपी के कई मंडलों को मेंदपुरी के लोगों ने फेल कर दिया है तो वही उन्होंने कहा कि इन्हें कितने भी इंजन लगा दो इनके सभी डिबे खाली है ना किसान न व्यापारी और किसी को भी इस सरकार से कुछ मिलने वाला नहीं है बे सहारा पशो का जिकर करते हुए सपा मुख्या ने कहा कि सैफई से मेनपुरी आते समय पूरे डिवाइडर पर सांड बाबा दिखाई देते हैं प्रधान मंतुरी के कहने के बाद भी सड़कों से सांड नहीं हटाए जा रहे हैं वही उन्होंने कोरोना से पूछे गए सवाल पर कहा कि कोरोना का हम सभी लोग डटकर मुकाबला करेंगे मास्क इसलिए लगवाए जा रहे हैं क्योंकि कोई बोले नहीं सिर्फ सरकार बोले इसलिए है कि इसने कोई समस्या समाधान नहीं किया मैं सेफ़ई से चला हूँ और मैंने पुरी पहुचा हूँ पूरे डिवाइडर पर सांड वावा दिखाई दे रहे हैं क्या इन्वनोंने नहीं जिम्यदारी ली थी और जिस देश का प्रधानमंत्री कहता हो कि जानवर की बड़ी समस्या और जानवर की समस्या समाधान हो वा तो आप प्रधानमंत्री के कहने के बाद भी सडकों से साड़ नहीं अट पारे तो सरकार फेल है कि नहीं फेल ये केवल कॉंग्रेस पारटी के लिए नहीं है अखलेश यादव इस समय कुछ अलखी मूड में दिखाई दे रहे हैं और सीधे सीधे केंद्रवर राज्यों के सरकार पर बरस रहे है जिस तरीके से जमीनित और अखलेश यादव लोगों से जुट रहे हैं उसे देख कर कहना बिलकुल भी गलत नहीं होगा कि बीजेपी के लिए अखलेश दिन प्रते दिन सबसे बड़ी मुसीबत बनते जा रहे है पिरो रिपोर्ट पंजाब के स्टिवी